असलाम अलेकूम एंड वैलकम बैक टू मैं चैनल सो आज की वीडियो में बनाएंगे गाजर और लीमू का जार तो इसके लिए चीज़े चाहिए गाजर जुसको मैंने इस तरह से कट कर दिया है उसके लाव लेमन इसको भी कट कर दिया है मेथी दाना वन टेबल स्पून सुर ब्लैक पेपर काली मर्च साबत मट् टेवल स्पून और डमक अजबे जुरूरत जुए्ट राई के दाना वनटेवर जुए स्पून कड़ी पत्ता एक मस्टरट सीट्स यानी सरसो के सीड्स सरसो के बीज वन टेबल स्पून हल्दी वन टेवर फून और अजवाइन वन ट तो चले रेसिपी स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम गाजर और लेमन को एक बर्तर में कर लेंगे अब हम इसके उपर डाल देंगे नमक और हल्दी और अच्छे से मिक्स कर देंगे अब इसको हम लोग 8-10 घंटे रखेंगे या फिर पूरा दिन ताकि अच्छे से पानी निकल जाए और यह खराब ना हो अचार हमारा और हल्दी मैंने थोड़ी से और भी यूज की थी अल्मोस्ट वन टेबल स्पूर मैंने यूज की हल्दी भी अब हम इसको रख देंगे साइट पर धखकर सो जनाब अब हम इन सारू मसालों को करेंगे रोस्ट एक पैन में डाल कर दो मिंट के लिए इन मसालों को हम लोग भूनेंगे ताकि इससे अच्छे से रोस्ट हो जाए और कोई नमी बगारा हुई तो वो इसमें से निकल जाएगी और अच्छे से करारे हो जाएगे मसालों की बहुत प्यारी से खुश्बू आना शुरू हो गई है अब हम इनको ठंडा करके ग्राइंड कर लेंगे सारे बीच अच्छे से ठंडे हो चुके हैं अब हम इनको दर्दरा साथ पीस लेंगे सो जनाब गाजरों और लीमू को नमक और हल्दी लगाए हुए दस घंडे हो चुके हैं और जैसे कि आप देख सकते हैं उन्होंने पानी छोड़ दिया है तो इनको हम करेंगे स्ट्रेंगे और इसका पानी हम रिमूफ कर देंगे सो जनाब यह था हमारी गैरिट्स और लेमन का पानी जो हमने सारा डालके रिमूफ कर दिया था अब हम इसको धोड़े दिर के इस तरह से चन्नी में रखेंगे ताकि जो और पानी होगा वो निकल जाएगा फिर उसके बाद हम उसके पर मसाले एट करेंगे सो जनाब हमने गाजरों से अच्छे से पानी रिमूफ कर लिया है अब हम इसको एक खुले बर्तर में शिफ्ट कर देंगे अब हम इनके पर अपने पिसे होई मसाले बेज यह एट कर देंगे अब हम करेंगे अच्छे से मिक्स सो जनाब हमारे कैरेट्स पर मसाले अच्छे से मिक्स कर लिया है हमने अब हम लेंगे एक गप सरसो का तेल जिसको हम लोग थोड़ा सा पकाएंगे सो जनाब हमारे तेल पक चुका है अब हम इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और नीम गरम हम अपनी गाजरों के उपर उसको डालेंगे सो फिर से हम इन सब चीजों को अच्छे से मिक्स कर देंगे सो जनाब आइल अच्छे से मिक्स हो चुका है अब हम इसको डालेंगे कलोंजी सुर्ख मिर्च और मजीद थोड़ा सा नमक अब हम इसको फाइनल मिक्स देंगे सो इसी के साथ हमारा अच्छार बिल्कुल तयार है अब हम इसको बस किसी शीशे के जार में या फिर किसी मर्तर बार में डाल देंगे और रेड़ी तू यूज है तो यह थी हमारी आज की वीडियो अगर आपको यह वीडियो पसंद आयो होगा तर्न द ब्लैक थाम ब्लू सब्सक्राइब तू दे चैनल बाइ टर्निग द रट सब्सक्राइब बटन ब्लैक ख्लिक तब आइक अपने फीड़एक जरूर दिये जगा और मेरे पहले चैनल नाज आर्ट गालों को भी जरूर सब्सक्राइब कीजेगा मिलते हैं नेक्स टूडियो में तब तक के लिए फी हमारी लाग